इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने WPS Office Android Application के अंदर WPS Clouds की सेटिंग कैसे कर सकते हैं यह मैं आपको बताने वाला हूँ तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहला आपको Home Page पर Application के आ जाना है और यहाँ पर सबसे कोने पर आपको में यानि प्रोफाइल पर चले जाना है और जाने के बाद यहाँ पर आपको WPS Cloud दिख जाता है और यहाँ पर 1GB है हमारी 1mbb पूरी नहीं है पर जैसे मैं इसको खोलता हूँ तो यहाँ पर कुछ सेटिंग्स आपको मिल जाती है यानि के यूसेज जो आपकी रहती है डेटा वो दिख जाता है डोक्योमेंट क्लाउड स्कैन जो यह सर्वीजिज आ वो स्टार्ट होनी चाहिए या नहीं बैकप पर लगनी चाहिए या नहीं वह आप यहाँ पर टिक करके बंद कर सकते हैं और जो आपकी अप्लोड हो अंडर वाइफाई हो यह फिर मोबाइल नेट्वर्क से भी हो आप आप से लाइट कर सकते हैं और दो फीचर यहाँ पर ऑटमेटिकली ओन रहते हैं सेफ्टी प्रोटेक्शन और यहाँ पर आपका कोलाइबरेटिव एडिटिक तो यहां पर यह सब चीजे ऑटमेटिक बागी यहां पर आप जो है सिंगल साइट रुनो एड वगेरा वगेरा सब चीज यहां पर देख सकते हैं तो यह प्रसेस रहता है इसका अगर यहां पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजाएं मिलते हैं अंगली वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड टेक किया